आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे Nifty के ऊपर। Nifty ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर क्लोज हो चुकी है। अगले एक साल का अगर आप व्यू बनाते हैं नेक्स्ट वन ईयर का, तो Nifty ट्वेंटी थाउजेंड से कहां तक ऊपर में जाएगी? क्या ये बाईस हजार होगी, पच्चीस हजार होगी या अठारह हजार होगी? यही सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। पहला। सेकंड हम चीज डिस्कस करने वाले हैं स्मॉल कैप मिड कैप के ऊपर। स्मॉल कैप मिड कैप शेयर्स के अंदर कल अच्छी खासी गिरावट हुई है, जहां पे स्मॉल कैप शेयर्स के अंदर चार परसेंट का करेक्शन देखा गया है इंट्राडे के अंदर, जो काफी बड़ा था, काफी समय बाद ये देखा गया है। मिड कैप में इंट्राडे के अंदर तीन परसेंट से ज्यादा की गिरावट हुई है और जबकि Nifty फिफ्टी फ्लैट बंद हुआ है, तो उसके कंपैरिजन में स्मॉल कैप मिड कैप की जो गिरावट काफी बड़ी थी और काफी समय बाद थी, जहां पे Nifty नहीं गिरा, सिर्फ स्मॉल कैप मिड कैप गिरे। एंड साथ में जो पीएसयू शेयर्स है, जो बेसिकली रेलवे से बिलोंग करते हैं या फिर रेलवे सेक्टर से बिलोंग करते हैं, और इसके साथ जो शिपिंग कंपनीज है वो गिरी थी। तो यहाँ पे यही सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। मिड कैप स्मॉल कैप में जो रिसेंटली रैली देखी गई है पिछले तीन महीने में, तीन महीने में काफी तेज रैली देखी गई थी, क्या वो एंड हो चुकी है, फिर से इनमें गिरावट बनेगी, क्या ये रैली रुक गई है अगले छह महीनों के लिए या साल भर के लिए, या फिर एक छोटा मोटा पैनिक था कल के सेशन में, फिर से ये रिकवरी करेंगे और एक नया ऑल टाइम हाई बनाएंगे जल्द ही। यही सब कुछ हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा, जैसे अभी हमने देखा जो पीएसयू शेयर्स है गवर्नमेंट के, लाइक आरवीएनएल, इरकॉन, इसके अलावा आईआरएफसी, कई सारे शेयर्स, चाहे वो शिपिंग हो चाहे रेलवे हो, जिनमें अच्छी खासी रैली देखी गई है। कुछ कुछ शेयर्स ऐसे भी हैं जो five x, six x, seven x भी रिटर्न बना के दे चुके हैं, तो ऑलरेडी उनमें अच्छा खासा रिटर्न बन चुका है। अभी भी यहाँ पे उन शेयर्स में चाल है ऐसा दिखाई दे रहा है, पर यहाँ पे प्राइवेट कंपनीज के शेयर्स भी हैं कुछ, जिन पे आपको फोकस करना चाहिए। अच्छी कंपनी के शेयर्स है, अच्छे ग्रुप के शेयर्स हैं, जो रेलवे को बेनिफिट देगी गवर्नमेंट, उनका फायदा, उसका पूरा फायदा उन कंपनीज को भी बहुत अच्छे से मिलेगा। तो यहां पे गवर्नमेंट शेयर्स के साथ साथ अगर आप फोकस करना चाहते हैं तो उन कंपनीज पे भी फोकस कीजिए, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहां पे सबसे पहले हम Nifty की बात कर लेते हैं। Nifty का जो बीस हजार का लेवल खड़ा है अभी, ट्वेंटी थाउजेंड का लेवल, प्राइस टू अर्निंग ये आ चुका है twenty point, twenty two point five का, यानी आप ये बोल सकते हैं जो प्राइस टू अर्निंग चल रहा है वो मिड में है, बिकॉज जो रेंज चलता है नीचे में नाइनटीन ट्वेंटी और ऊपर में ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर, तो ये थोड़ा सा ओवर वैल्यूड आप बोल सकते हैं। ये बिल्कुल एक रेंज में बोल सकते हैं कि बिल्कुल मिड में आ चुका है। अगर बुल मार्केट वाला फेस है तो ये ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर तक ऊपर में चला जाएगा। बियर मार्केट वाला फेस है तो बियर मार्केट में ये ट्वेंटी के आसपास चला जाएगा। और अभी जो फेस चल रहा है वो बुल मार्केट वाला चल रहा है। यहां पे जैसे ही आप इंटरेस्ट रेट का कट का अनाउंसमेंट सुनेंगे, इंटरेस्ट रेट जैसे ही कट की न्यूज आएगी तो वहां क्या होगा, ऑटोमेटिकली बैंकिंग और फाइनेंस शेयर्स वापस से बहुत तेजी से बढ़ेंगे और वो काफी तेजी से बढ़ेंगे तो यहां पे Nifty भी काफी तेजी से बढ़ेगी, क्योंकि Nifty के अंदर जो मैक्सिमम वेटेज है वो बैंकिंग और फाइनेंस का है। फिर उसके बाद आईटी का आता है, आईटी इंडेक्स अभी चलना स्टार्ट हुआ है, चाहे फिर वो टीसीएस हो चाहे फिर वो इन्फोसिस हो, इनमें रैली अब स्टार्ट हुई है। तो यहाँ पे आईटी और बैंकिंग चलेगा तो Nifty Nifty चलना ही है, हर हाल में Nifty को चलना पड़ेगा। और वैसे जो Nifty 50 कंपनीज हैं इनका जो एवरेज अर्निंग आता है वो करीब करीब 12-13% का आता है। तो उस हिसाब से आप ये मान सकते हैं एफ आई ट्वेंटी फोर के हिसाब से दिसंबर एफ आई ट्वेंटी फोर आप पकड़ते हैं तो दिसंबर एफ आई ट्वेंटी फोर के हिसाब से जो इसका फॉरवर्ड प्राइस ट्रेडिंग चल रहा है वो करीब 20 के आसपास ही चल रहा है। तो उस हिसाब से तो बिल्कुल ये फेयर पे खड़ी है। यानी अगर कोई भी पैनिक बनता है फ्यूचर में, कोई भी बैड न्यूज आती है मार्केट के अंदर, तो ये 20,000 का जो लेवल है शायद इससे नीचे जाने की पॉसिबिलिटीज काफी कम है। यानी अभी तो जा सकता है, पर हम बात कर रहे हैं नेक्स्ट वन ईयर में, तो नेक्स्ट वन ईयर में इसकी पॉसिबिलिटीज 20,000 के नीचे जाने की काफी कम रहेगी। पर अभी गिरता है तो अभी तो 19 भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। और, और ऊपर में ये करीब करीब ये मान के चल सकते हैं 22,000 से लेके 23,000 के बीच में दिसंबर 24, एफ आई ट्वेंटी फोर बोल लीजिए आप, दिसंबर 24 2024 ये लेवल दिखा सकता है। शायद साढ़े बाईस हजार के आसपास ये लेवल होना चाहिए नवंबर दिसंबर 24 के आसपास। वैसे आपको Nifty देखना है तो Nifty आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग डिस्कस कर रहे हैं मिड कैप स्मॉल कैप की क्या रैली खत्म हो चुकी है, जो इतनी बड़ी गिरावट देखी गई सिंगल डे के अंदर। बेसिकली मेन कारण था पीएसयू। पीएसयू शेयर्स जो चले थे, चाहे वो रेलवे से रिलेटेड हो, चाहे फिर वो शिपिंग से रिलेटेड हो, चाहे कोई अदर पीएसयू हो, सब में अच्छी खासी रैली देखी गई थी। कल पीएसयू शेयर्स में जैसे गिरावट बनी, हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग हो, क्योंकि बहुत तेजी से बढ़ चुके हैं, कोई 400% रिटर्न दे रहा है, कोई 500% दे रहा है, तो एक प्रॉफिट बुकिंग लाजमी है। प्रॉफिट बुकिंग अगर, अगर हुई होगी छोटी मोटी, और हो सकता है काफी लोग ऐसे भी होंगे जो काफी ज्यादा कंटिन्यू जब शेयर चलता है ना तो उसको लगता है कि वो रैली मिस कर रहा है, और उसके कारण से वो भी उन शेयर्स को खरीदने लग जाता है जिसका इंटरेस्ट नहीं था। और यहाँ पे लगातार जब पब्लिक का इंटरेस्ट बढ़ने लगता है तो ऐसे पैनिक बनते हैं, ऐसी गिरावट आती है जहां पे बड़ी-बड़ी क्वांटिटी में लोग उन्हीं Stocks के पीछे पड़ जाते हैं जहां भी स्टॉप लॉस करते हैं। कल शायद मार्जिन कॉल आया होगा, कल शायद हो सकता है कि लोगों के जब ये अचानक से गिरे तो लोगों के स्टॉप लॉस कट हुए होंगे, जिस वजह से पूरे स्मॉल कैप और मिड कैप में गिरावट का माहौल बना। जो अच्छे शेयर्स हैं, जो बिल्कुल पीएसयू से रिलेट ही नहीं करते, जो अपने अर्निंग्स पे चलते हैं, कल उनमें भी गिरावट देखी गई इन्हीं के कारण, ऐसा मुझे लगता है। तो यहाँ पे मुझे पता है कि गवर्नमेंट जो रेलवे को लेके एक अच्छा फ्यूचर में एक मान सकते हैं कि एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करने जा रही है, जिसका फायदा इन कंपनीज को होगा। उसके साथ साथ कुछ प्राइवेट कंपनीज और है जिन पे आपको फोकस करना चाहिए, जिनमें ज़्यादा अच्छा फायदा हो सकता है। क्योंकि पीएसयू में क्या होता है कि पीएसयू देखो कहीं ना कहीं आपको अटका सकते हैं। अभी एक रैली बन रही है, मुझे ऐसा लग रहा है कि पीएसयू की जो रैली है इतनी जल्दी खत्म नहीं होने वाली, शायद इस साल ये कंटिन्यू रहनी चाहिए। ये रैली पर कब खत्म होगी ये किसी को पता नहीं चलेगा, कब ये टॉप आउट होगा ये भी किसी को पता नहीं चलेगा, इसलिए थोड़ा संभल के रहें और ऊपरी लेवल पे हल्का हल्का प्रॉफिट बुकिंग करें और हर रेट पे ना लें, फंसोगे तो बहुत बड़ा फंसोगे नहीं तो। और भाव जो है आपके हैं वो कभी पाँच छः साल में भी नहीं आने वाले, ये भी आप समझ लेना। इसलिए पीएसयू शेयर्स लेने से पहले आप स्टॉप लॉस का ध्यान दें। प्रॉपर स्टॉप लॉस अगर कट रहा है तो काट दें सौदे को, ये नहीं कि आप उसको एवरेज करें, एवरेज करना ही नहीं है ऐसे शेयर्स में, फंसोगे तो बहुत बड़ा फंसोगे। आप प्राइवेट कंपनीज में आपको बताता हूं उन पर फोकस करना चाहिए। जो स्मॉल कैप सेक्टर की हम बात कर रहे हैं, क्या रैली खत्म हो गई? मिड कैप की क्या रैली खत्म हो गई? बिल्कुल नहीं हुई, मुझे नहीं लगता। अभी भी कम से कम 20-30% की रैली स्मॉल कैप और मिड कैप में बाकी है, ऐसा मुझे लगता है। चाहे पीएसयू चले ना चले, पर जो अच्छी क्वालिटी स्मॉल कैप कंपनीज है, अच्छे मिड कैप क्वालिटी कंपनीज है, उनमें ग्रोथ आएगी आएगी, तो उन पे आपको फोकस करना चाहिए। यहां करेक्शन हुआ है, अगर आपके पास पैसा है तो फायदा उठाइए। ये दो चार पांच परसेंट के करेक्शन में आप घबराए मत, अपने पैसे को निकाल के ना बैठे मार्केट से, आप इन्वेस्टमेंट और करें अगर आप कर सकते हैं। यहां पे मैं जो कंपनीज आपको बताने वाला हूं आप ध्यान रखें। फर्स्ट है tube investment of India. Tube investment बहुत बढ़िया कंपनी है, मुरुगप्पा ग्रुप की कंपनी है। ट्यूब इन्वेस्टमेंट जो है one of the India's leading manufacturer of a wide range of product for major industries such as automotive, railway construction, mining, agriculture. यहां पे रेलवे को जो बूस्ट देगी गवर्नमेंट उसका पूरा फायदा इसको मिलेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर को जो बूस्ट देगी गवर्नमेंट उसका फायदा पूरा इसको मिलेगा। इसलिए ट्यूब इन्वेस्टमेंट को बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए, बहुत बढ़िया कंपनी है ये। इंजीनियरिंग डिवीजन जहां से कंपनी का रेवेन्यू 29% के आसपास आता है। इसके अलावा और भी जो कंपनी का मेटल फॉर्म प्रोडक्ट है वहां मोर देन 10% का रेवेन्यू आ रहा है। साइकिल डिवीजन से 17% से ज्यादा का रेवेन्यू आ रहा है, तो इस कंपनी पे आपको फोकस करना चाहिए। इसके अलावा और भी जो सब्सिडरीज में इन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है उससे भी जो फायदा होता है इस कंपनी को, उससे भी पूरा फायदा मिलता है। वैसे आपको देखना चाहिए। मार्केट कैप 63,000 के आसपास है, शेयर का वैल्यू 3263 चल रहा है, 3200 रुपए के आसपास चल रहा है। अब भी 4 दिन पहले ही इसका वैल्यू 3700 के आसपास चला गया था। तो इसमें एक अपॉर्चुनिटी मुझे लगती है जो आपको बिल्कुल मिस नहीं करनी चाहिए। यहां पे शेयर आप देख सकते हैं, आप पार्ट में लीजिए। पहला पार्ट आप करंट प्राइस पे ले सकते हैं, अगला पार्ट आप 15% का गैप रखें या 20% का गैप रखें, अगर मिलता है तो वहां पे आप लें। तो पहला शेयर ये हो गया, इस पे वॉच करना चाहिए, जिसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 37% का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 27% का है। ऑलरेडी यहां पे हम डेट की बात करते हैं तो डेट ना के बराबर है, 726 करोड़ का डेट है, कैश 954 करोड़ है, यानी वर्चुअली डेट फ्री कंपनी है। इसके अलावा आप और डिटेल में जाएंगे तो इनका जो प्रॉफिट ग्रोथ सेल्स ग्रोथ है वो भी काफ़ी अच्छा है, यानी मोर देन 20% का प्रॉफिट ग्रोथ है, मोर देन 20% का ही आपको सेल्स ग्रोथ दिखाई देगा। इसके साथ प्रमोटर होल्डिंग देख देखेंगे तो 46% के आसपास है। F I I twenty nine thirty percent hold कर रहे हैं, कंटिन्यूसली एफ I आई का होल्डिंग बढ़ रहा है एंड डी I I का होल्डिंग भी आप देखेंगे कंटिन्यूसली बढ़ रहा है यहाँ पे पिछले साल डेढ़ साल के अंदर। एंड पब्लिक का जो होल्डिंग है वो 11-12% के आसपास है। तो इस शेयर को वॉच रखना चाहिए, इस शेयर को आप अपने portfolio में डाल सकते हैं। सेकंड शेयर शेफलर इंडिया, जिस पे भी आपको फोकस करना चाहिए, ये भी एक लार्ज कैप कंपनी है, यानी mid cap to large cap category में बोल सकते हैं। 51,000 करोड़ का मार्केट कैप है, शेयर का प्राइस गिर के 4000 से 3295 हो चुका है, यानी अच्छी खासी वैल्यू मुझे लग रही है इसकी। फिलहाल ये एक अच्छी वैल्यू पे मिल रहा है क्योंकि इनका फॉरवर्ड प्राइस टू अर्निंग की हम बात करते हैं एफ आई ट्वेंटी फाइव के हिसाब से, ये शायद मेरे हिसाब से 40 का ट्रेड कर रहा है, तो मुझे ये परफेक्ट वैल्यू पे नजर आ रहा है। किसी भी कारण से ये 3000 के आसपास आता है तो वो और भी ज्यादा परफेक्ट वैल्यू हो सकती है। तो शेफलर इंडिया पे आप नजर डाल सकते हैं। इसके अलावा थर्ड कंपनी की हम बात करते हैं, थर्ड कंपनी रोलेक्स रिंग, जिस पे आपको फोकस करना चाहिए। ये स्मॉल कैप कंपनी है, मार्केट कैप 6000 करोड़ का है, यहाँ फेस वैल्यू भी टेन रुपीज है, स्प्लिट होगा तो उसका फायदा मिलेगा। Return on capital employed 32% का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 30% का है। शेयर की प्राइस 2200 चल रही है। सबसे अच्छी बात है जो स्टॉक प्राइस टू अर्निंग है थर्टी, थर्टी वन का चल रहा है, जबकि फॉरवर्ड एफ आई ट्वेंटी फाइव की हम बात करते हैं तो ये सबसे कम वैल्यू पे मिल रहा है, करीब ये ट्वेंटी एक्स के आसपास इसका प्राइस टू अर्निंग चल रहा है फॉरवर्ड एफ आई ट्वेंटी फाइव के हिसाब से। कंपनी की हम बात करते हैं, रोलेक्स रिंग एक लीडिंग मैन्युफैक्चरर है फॉर्ज एंड मशीन कंपोनेंट की इंडिया के अंदर, और ये one of the top five forging company in India and leading manufacturer and global supplier of hot roll forge and machine bearing rings and automotive component for segment of vehicle including passenger vehicles, commercial vehicles, two wheeler vehicles and off highway vehicles and electric vehicles. तो इस कंपनी को आप देख सकते हैं जो ये ऑटो कंपोनेंट्स बनाती है various segment like vehicles, industrial machinery, wind turbine and railway. Railway sector में जब इन्वेस्टमेंट होगा तो इस कंपनी को भी काफी बड़ा फायदा होगा, उस हिसाब से आप देख सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं ओवर होता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर भी करें। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है।